क्याते हैं ना हर पिच्चर में कोई एक होता है तुझे देखकर मुझे ऐसा ही लगा कौन हीरो नाइस दिलान केजियप चैप्टर टू रिलीस से पहले ही सुपर हिट फिल्म कैसे बन गई और इस फिल्म की कहानी क्या है बाहु बली और 2.0 का रिकार्ड कैसे तोड़ने जा रही है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गरात के फिल्मी गलियारे में आधी कहानी अभी आना बांकी जिस फिल्म में बची हुई कहानी दिखाई जाएगी उसका नाम होगा केजियप चैप्टर टू केजियप के पहले हिस्से में हमें कोलार गोल्ड फिल्ड्स ने अपना एक छत राज कायम करने वाले गरुणा की कहानी दिखाई गई गरुणा सोने के इस खान का मालिक था और यहां काम करने वाले लोगों पर बहुत अत्याचार करता था रौकी यानि की राजा कृषप्या बैर एक गरीब घर का बच्चा जिसकी माँ पैसे की कमी से इलाज ना मिल पाने की कारण मर गई लेकिन उसने मरते समय अपने वेटे से बचन लिया कि वो बड़ा होकर बहुत ताकत और पैसा कमाएगा रौकी इनी चीजों की तलास में मुंबई आया और जल्द ही रौकी भाई नाम का एक डौन बन गया उसका बड़ा होता नाम देखकर कोलार खान को हत्याने के लालची लोग उसे गरौणा को मारने के लिए सुपारी देते पहली बारे में फेल होने के बाद रौकी गरौणा को उसके गड़ में यानि खान में ही मारने का प्लान मनाता है और मार भी देता है पहली फिल्म यहीं खत्म हो गई अधीरा गरौणा का चाचा है सोने की खान के मालिक शूर वर्धन ने अधीरा को नजर अंदाज कर अपनी विमारी के बाद खान को सम्हालने की जिम्मेदारी गरौणा को सौप देता है इस बास से अधिरा नरास, फिल्म के पहले हिस्से में अधिरा का कई जगा जिक्र आता है, जिसमें उसे बहुत ताकतवर और कूर बताया जाता है, रौकी के हाथों गरवा की हत्या के बाद अब अधिरा की नजर भी खान पर है, दूसरी और रौकी भी उस खान पर अपना कब तू में रॉकी और अधिरा आमने सामने होंगे, साथ में कई और खिलाडी होंगे, जो कॉलार गोल्ड माइन पर अधिकार करना चाहिए। पहले फिल्म में सिर्फ गर्वा को मारने की कहानी दिखाई गई थी, इसके आगे क्या होता है और फाइले कहानी कहां पहुंचती है, यह हमें फिल्म के दूसरे हिस्से में देखनी को मिलेगा। लेकिन यहां में लड़ाई अधिरा और रौकी की बीच है, इस फिल्म में कन्नट फिल्मों के सुपरस्टार यस अपने रौकी के किरदार को आगे बहाएंगे। और कहा जा रहा है कि यह फिल्म बहु बली और टू पॉइंटों से भी बड़ी फिल्म साबित हो और बॉक्स आफिस पर कम से कम 3,000 कौन रूपए का बिजनेस करेगी।